नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan electrical. So friends, इस video में हम बात करने वाले हैं कि जो circuit breaker जो रहता है उसका टाइमिंग टेस्ट, क्लोज और ओपनिंग जो टाइमिंग टेस्ट है वो क्यों करते हैं, कैसे करते हैं और उसका वैल्यू क्या होना चाहिए। तो चलो बात करते हैं video में। तो गाइस पहले हम बात करेंगे कि भाई जो closing and opening time circuit breaker का जो है वो हम क्यों मेजर करते हैं, उसके पीछे का रीजन क्या है। चलो उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं, टेस्ट करने के पीछे का पर्पस क्या है उसके बारे में बात करते हैं। तो गाइस मेन रीजन ये है कि जैसे आपको पता ही होगा कि ये जो circuit breaker है, हमने यहाँ पे वीसीबी का एग्जांपल लिया है, जैसे आप ये वीसीबी देख रहे हो तो बट जो टाइमिंग टेस्ट है वो V C B, A C B, sir S F six कोई भी circuit breaker है उसमें टाइमिंग टेस्ट करना ही पड़ता है। अब चलो बात करते हैं कि कैसे करते हैं, क्यों करते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है वो आर फेज है, वाई फेज है और बी फेज है। और आप सपोज समझिए कि ये जो है वो इनकमिंग है जो बस में लगेगा आपका, तो यहाँ से सप्लाई है वो इन होगा और ये जो है वो कॉन्टेक्ट रहेगा, ये जो वैक्यूम बोतल है उसके अंदर कॉन्टेक्ट रहेगा। नॉर्मली अभी गाइस क्या रहेगा कि ऑफ होगा तो ये अपार्ट रहेगा। और गाइस ये जो होगा, ये आप जो देख रहे हो वो रहेगा आउटगोइंग कॉन्टेक्ट। तो आउटगोइंग कॉन्टेक्ट को हम guys R dash, Y dash और बी डैश से यहाँ पे दिखा देते हैं। अब गाइस क्या होगा कि जो कॉन्टेक्ट का टाइमिंग करने के पीछे का मेन रीजन, चेक करने का मेन रीजन ये है कि ये जो पोल है, तीनों पोल या तो फिर तीनों फेज बोले, वो तीनों फेज एक साथ ही क्लोज होने चाहिए, मतलब एक साथ ही कॉन्टेक्ट होने चाहिए और एक ही साथ जैसे ही circuit breaker ट्रिप होता है तो एक ही साथ ओपन होने चाहिए। ऐसा क्यों गाइस? क्योंकि क्या है कि आप सपोज समझिए कि ये जो circuit breaker है उसके आउटगोइंग में कुछ मोटर कनेक्टेड है। और गाइस कोई भी रीजन की वजह से, circuit breaker के इंटरनल मैकेनिज्म की वजह से पहले एक पोल लग रहा है, आर पोल ही लग रहा है, बाकी के दो नहीं लग रहे, तो उसकी उस टाइम पे क्या होगा, जैसे ही आप circuit breaker को ऑन करोगे तो आर जो फेज है उसमें से high amount of current pass होगा और बाकी वाई और बी बाद में लगेगा, तो उसके बाद में वो दोनों लाइन में आ गए। तो गाइस तब तक जो जो डिफरेंस जो टाइम है उस टाइम पे क्या रहेगा कि आर फेज में से very high amount of current flow होगा और आपको पता ही है कि very high amount of current अगर उसकी कैपेसिटी उससे ज़्यादा करंट फ्लो होता है तो कोई भी चीज़ है, चाहे मोटर का भी आर फेज है वो बंद हो सकता है, उसका लीड बंद हो सकता है, या तो फिर circuit breaker का भी जो कॉन्टैक्ट है वो भी खराब हो सकता है। प्लस गाइस ये जो circuit breaker के जो कॉन्टैक्ट है, जो कॉन्टैक्ट है वो भी खराब हो सकते हैं, या तो फिर circuit breaker के वैक्यूम बोतल के अंदर का भी कॉन्टैक्ट खराब हो सकता है, कुछ भी हो सकता है क्योंकि वो उसकी रेटेड कैपेसिटी से ज़्यादा करंट फ्लो हो रहा है। सेम वे गाइस जैसे ही आप ओपन करोगे, circuit breaker को ओपन करोगे, जैसे circuit breaker को ट्रिप कमांड मिलेगा और वो ओपन होगा, उस टाइम पे भी गाइस क्या है कि तीनों का जो पोल है, तीनों फेजेस के जो पोल है, कॉन्टैक्ट है, वो एक साथ ही ओपन होने चाहिए, उसमें भी डिफरेंस नहीं होना चाहिए। अदरवाइज क्या होगा कि पहले कोई एक ओपन हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल हम समझते हैं कि इस बार आर पहले ओपन हो गया और वाई और बी बाद में ओपन होता है, तो क्या होगा कि आर पहले ओपन हो जाएगा तो जो आर में से जो करंट जाना जा रहा था वो बंद हो जाएगा, तो इनडायरेक्टली क्या है कि वाई और बी वो करंट है वो लेना स्टार्ट कर देंगे सिस्टम में से, और वाई और बी है वो ओवरलोड हो गया, ओवर करंट होगा। तो मतलब कि ये हमें ओवर करंट जो कॉन्टैक्ट का जो टाइमिंग है वो वही चेक करता है कि भाई तीनों साथ में लगेंगे कॉन्टैक्ट और तीनों साथ में ओपन हो गए। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो क्या है कि इनडायरेक्टली वो दूसरे कॉन्टैक्ट पे या फिर दूसरे फेजेस पे लोड आएगा और वो हमारे सिस्टम एज वेल एज हमारे ब्रेकर के लिए परमिसिबल नहीं है, ब्रेकर के लिए अच्छा नहीं है, वो उसकी लाइफ रिड्यूस कर सकता है। और अगर इक्विपमेंट है तो इक्विपमेंट, चाहे मोटर है तो मोटर का पर्टिकुलर जो फेज है उसमें दिक्कत है, वो उसका इंसुलेशन भी खराब कर सकता है। तो ऐसी कंडीशन ना हो, इसीलिए हम क्लोज और opening timing test करते हैं। तो चलो अब बात करते हैं कि गाइस ये जो आप देख रहे हो टेस्ट कैसे करते हैं। तो ये जो देख रहे हो वो एक किट है, टेस्टिंग किट। तो यहाँ पे ये स्कोप की है और डिफरेंट डिफरेंट जगह पे डिफरेंट डिफरेंट मेक की रहती है, बट जो पर्पज है वो सेम ही रहेगा। इसकी ये जो किट है वो आपका circuit breaker का टाइमिंग चेक करता है, क्लोजिंग एंड ओपनिंग। तो गाइस मैं पहले आपको एक बेसिक चीज़ बता देता हूँ कि यहाँ पे क्या, जैसे आप देख रहे हो कि ये आर फेज है, वाई फेज है और बी फेज है। यहाँ पे लिखा है आर बी, आर वाई और बी, इसका सर्किट है। तो अब यहाँ पे क्या होगा गाइस कि ये जो आर है उसमें ये आर में से भी एक एक लीड एक जाती होगी, बट वहाँ पे क्या होगा कि वो दो पार्ट में डिवाइड होगी और एक लगेगा आर में और एक लगेगा are dash में। जैसे आगे दिखा है आर मतलब कि ये इनकमिंग में और ये जो है वो आउटगोइंग में। तो ये दो क्रोकोडाइल पिन है वो हमें वहाँ कनेक्ट कर देनी है। सेम वे वाई वाई में भी होगा और बी में भी होगा। प्लस गाइस ये जो डीसी सप्लाई लिखा है वो इसीलिए लिखा है कि जो एक किट को खुद को जो डीसी सप्लाई चाहिए वो हमें यहाँ से प्रोवाइड करना है। प्लस गाइस ये जो क्लोजिंग और ये ट्रिपिंग, अब ये क्या है कि ये क्लोजिंग कॉइल मतलब कि ये जो किट है वो खुद ही circuit breaker को ऑन करेगी और खुद ही circuit breaker को ट्रिप करेगी। तो हमें ये जो क्लोजिंग कॉइल का जो कनेक्शन है वो circuit breaker में डायरेक्ट जहाँ क्लोजिंग कॉइल का सप्लाई जाता है वहाँ पे दे देना है, और ट्रिपिंग कॉइल है वहाँ जहाँ पे ट्रिपिंग कॉइल का सप्लाई जा रहा है वहाँ पे हमें डायरेक्टली किट को वहाँ कनेक्ट कर देना है। तो क्या है कि ये किट ही खुद circuit breaker को ऑन करेगी, ऑफ करेगी और टाइमिंग मैच कर लेगी। अब चलो बात करते हैं कि कैसे टेस्ट किया जाता है एक्चुअली में। तो अब गाइस सपोज आप समझिए कि ये जो आर फेज है, ये आर आर है और ये are dash है, वाई है, वाई डैश है और बी और बी डैश है। तो हमें पहले क्या करना है कि जो आर है उसको ऐसे आर और are dash में कनेक्ट कर देना है, वाई को वाई और वाई डैश में, बी और बी को बी और बी डैश में कर देना है। तो आपने क्या है कि डायरेक्टली ये जो प्रोब है वो कनेक्ट कर दिया। तो अब क्या होगा इसकी ये जो किट है वो कुछ वोल्टेज भेजेगी और जैसे ही circuit breaker क्लोज होगा तो क्या होगा कि उसको यहाँ पे कुछ वोल्टेज मिलेगा, फीडबैक मिलेगा। उस टाइम पे वो जो फीडबैक मिलेगा उस टाइम पे जो टाइमिंग, जितना टाइमिंग लगेगा उसको भेजने का और रिटर्न होने का, वो टाइमिंग चेक करेगा कि भाई कितने टाइम में वापस मिला है। सेम वे वाई और बी में भी, मतलब तीनों में एक साथ भेजेगा और एक साथ रिटर्न जो फीडबैक आएगा वो डायरेक्टली यहाँ पे नोट कर लेगा कि कितने टाइम में उसको मिला है, वो डिफरेंस क्या है, तो वो डायरेक्टली आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। अब गाइस क्या है कि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि ये क्लोजिंग कॉइल डायरेक्टली यहाँ का जो सप्लाई है, ये जो क्लोजिंग कॉइल का है वो डायरेक्टली हम यहाँ पे जो circuit breaker की क्लोजिंग कॉइल होगी वहाँ पे दे देंगे, और जो ट्रिप का जो है वो डायरेक्टली हम ट्रिपिंग कॉइल का जो कनेक्शन होगा कंट्रोल वहाँ पे दे देंगे। तो क्या होगा, जैसे ही आप ये किट को स्टार्ट करेंगे, जैसे ही किट को टेस्ट करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये टेस्ट ये किट जो है वो क्लोजिंग कमांड देगी circuit breaker को। तो जैसे ही क्लोजिंग कमांड देगी तो circuit breaker का जो कॉन्टैक्ट है वो ओपन में से क्लोज होगा। जैसे ही क्लोज होगा तो ये जो किट है वो सेंस करेगा, फीडबैक मिलेगा अभी कितने टाइम में ये जो कॉन्टैक्ट है वो क्लोज हुए हैं तीनों फेजेस के, तीनों पोल के, और वो डायरेक्टली यहाँ पे आपको आर वाई बी का तीनों का टाइमिंग दिखा देगा मिली सेकेंड में जो होगा वो।
और वैसे ही गाइस वापस यही किट है वो circuit breaker को ट्रिप कमांड देगी, तो circuit breaker का जो कॉन्टैक्ट क्लोज होगा, जो कनेक्टेड होगा वो अपार्ट होगा, ओपन होगा, और वैसे ही वो चेक करेगा कि भाई फीडबैक मिलेगा कि भाई कितने टाइम में वो आर वाई बी है वो अपार्ट हुए। तो ये ऐसे ही ये टेस्ट, ये जो किट है वो ऑटोमेटिकली आपका closing and opening timing check कर लेती है। अब गाइस चलो बात करते हैं कि कैसे एक्चुअली में हम इसको एनालाइज कर सकते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि पहले हम किट से क्या करेगा इसकी, जैसे ही किट टेस्ट है उसको स्टार्ट करेंगे तो वो circuit breaker को क्लोज करेगा और जो भी रीडिंग आएगा मिली सेकंड में वो ऐसे हमें लिख लेना है कि बयालीस, बयालीस और तैंतालीस इन इस केस में आया है। सेकंड केस ओपन, जैसे ही circuit breaker किट है ट्रिप करवाएगा वापस कुछ रीडिंग आएगा और वो भी आपको नोट कर लेना है। और तीसरा गाइस जो टेस्ट होता है वो ऐसा होता है कि circuit breaker को क्लोज और ट्रिप तुरंत ही करवा देगा। तो circuit breaker जो रेस्ट कंडीशन में है, ओपन कंडीशन है, उसमें से क्लोज हुआ और वापस ओपन हुआ, उसका टोटल कंबाइंड टाइम कितना है तो वो यहाँ पे दिखाया गया है। ऐसे तीन इवेंट करते हैं हम, तीन टेस्ट करते हैं, क्लोज ओपन और क्लोज ओपन। तो अब गाइस बात आए कि ये टाइमिंग जो है वो एक्चुअली में हो, कि, होना कितना चाहिए, तो ये सभी के माइंड में एक क्वेश्चन रहेगा। तो चलो उसके बारे में बात करते हैं। तो गाइस जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि एक स्टैंडर्ड है आई ई सी करके, उसने किया इसने दिया है कि भाई जो डिफरेंस आपको मिलना चाहिए ओपनिंग कंडीशन, पहले हम बात करते हैं इस क्लोज कंडीशन में, क्योंकि हमने पहले क्लोज वाला लिखा है। तो यहाँ पे क्लोज कंडीशन में गाइस पहले आपको क्या कर लेना है कि मैक्सिमम मैक्सिमम रीडिंग कौन सा है वो पहले देख लेना है कि भाई तैंतालीस मिली सेकंड है तो आप समझ लीजिए तैंतालीस मिली सेकंड लिया, और मिनिमम रीडिंग क्या है तो यहाँ पे तो बयालीस बयालीस ही है, तो आप मिनिमम रीडिंग ले लीजिए बयालीस। अब गाइस इन दोनों का डिफरेंस ले लीजिए, डिफरेंस कितना मिल रहा है गाइस आपको वन मिली सेकंड। अब गाइस आप हम क्लोजिंग में देखेंगे तो as per the standard closing जो है उसका डिफरेंस है वो फाइव मिली सेकंड से कम होना चाहिए। तो हमारे केस में तो गाइस यहाँ पे वन मिली सेकंड ही है, मतलब कि फाइव मिली सेकंड से डिफरेंस हमें कम मिल रहा है, that means कि क्लोजिंग ओके है। अगर गाइस क्या होता कि यहाँ पे फोर्टी होता, फॉर एग्जाम्पल जो आर पोल है उसका जो टाइमिंग आया है वो फोर्टी आता और यहाँ का कुछ फोर्टी सिक्स आता, बी का फोर्टी सिक्स आता, तो अब इस केस में क्या होगा इसकी जो डिफरेंस है वो फोर्टी सिक्स माइनस फोर्टी यानी कि छः मिली सेकेंड आपको मिलता। तो छः मिली सेकेंड है वो फाइव मिली सेकेंड से ज़्यादा है, मतलब कि फाइव मिली सेकेंड से कम है तो ही हम closing time है वो ओके बोल सकते हैं। अब यहाँ पे सिक्स मिली सेकेंड का डिफरेंस मिल गया हमें तीनों पो, ये दो पोल के बीच में, that means कि गाइस इसमें कुछ दिक्कत है, कुछ मैकेनिकल मैकेनिज्म में प्रॉब्लम है या तो फिर कोई भी कॉन्टैक्ट में प्रॉब्लम है, तो फिर आपको उसका मेंटेनेंस circuit breaker का मेंटेनेंस करना पड़ेगा और ट्रबल शूट करना पड़ेगा। तो जो closing timing जो है आपको तीनों पोल का जो closing timing मिलता है उसमें देख लेना है कि भाई जो उसका जो डिफरेंस है मैक्सिमम और मिनिमम का जो डिफरेंस है वो फाइव मिली सेकेंड से कम होना चाहिए। सेम वे गाइस ओपनिंग में भी ऐसा ही है कि ओपन में क्या है गाइस कि ओपनिंग में तीन मिली सेकेंड से डिफरेंस कम होना चाहिए। तो अब बात करते हैं कि यहाँ पे मैक्सिमम रीडिंग जो है वो फोर्टी वन है और मिनिमम जो है वो फोर्टी है, तो इसका भी गाइस वन मिली सेकेंड का ही डिफरेंस आ रहा है और वो जो वन मिली सेकेंड है वो less than three milli second है, that means कि opening time भी circuit breaker का ओके है। और सेम वे गाइस अगर थ्री मिली सेकेंड से ज़्यादा आता तो that means कि आपको आगे कुछ ट्रबल शूट या तो फिर कुछ भी मैकेनिज्म चेक करना पड़ता। तो I hope आप समझ गए होंगे कि ओपनिंग और closing time है उसका कितना रीडिंग आना चाहिए। प्लस गाइस ये जो सी ओ है क्लोज ओपनिंग तुरंत इंस्टेंट क्लोज होकर ओपन हो जाता है, उसका टाइमिंग यहाँ पे दिया है। तो गाइस इसका भी डिफरेंस ऐसा ही है कि क्लोज ओपनिंग का डिफरेंस है वो भी फाइव मिली सेकेंड से कम होना चाहिए। तो यहाँ पे भी आप देखोगे तो fifty five millisecond minus fifty four millisecond, that means कि वन मिली सेकेंड का डिफरेंस आ रहा है और वो फाइव मिली सेकेंड से कम है, that means कि आपका circuit breaker है वो सही है। तो I hope guys आप समझ गए कि ये जो टाइमिंग टेस्ट है circuit breaker का वो कैसे किया जाता है और उसका जो रीडिंग है वो कितना आना चाहिए। तो I hope guys कि अगर ये video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। अभी अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक हम आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट video में।